बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar और पूर्व उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav आज एक ही फ्लाइट से दिल्ली रवाना हुए। एक ओर जहां nitish kumar एनडीए की बैठक में भाग लेने वाले हैं, वहीं दूसरी ओर तेजस्वी यादव इंडी गठबंधन की बैठक में शिरकत करेंगे। इधर एक ही फ्लाइट में nitish kumar और तेजस्वी यादव की सीट आगे पीछे थी, जिसके बाद अब कयासों के बाजार गर्म नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि एक ही फ्लाइट से nitish kumar और तेजस्वी यादव दिल्ली रवाना हुए हैं। ऐसे में कयासों का बाजार भी गर्म है। आपको बता दें कि आज इंडी गठबंधन और एनडीए की बैठक है और ऐसे में इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ फोन लाइन पर पटना से मणिभूषण जुड़ चुके हैं। जी मणिभूषण, आज इंडी गठबंधन और एनडीए दोनों की ही बैठक है और ऐसे में तेजस्वी यादव और nitish kumar एक ही फ्लाइट से गए हैं, तो ऐसे में ये क्या किस ओर इशारा कर रहा है?
देखिए, nitish kumar और तेजस्वी यादव अपने अपने गठबंधन की बैठक में शामिल होने के लिए आज दिल्ली के लिए रवाना हुए पटना से। सबसे पहले तेजस्वी यादव की बात कर रहे, तेजस्वी यादव रवाना होने से पहले कई सारी बातों का उल्लेख किया। एक बात उनसे पूछी गई कि क्या आप लोग का गठबंधन हालांकि बहुमत में नहीं है तो क्या सरकार बनाने का प्रयास किया जाएगा, तो तेजस्वी यादव ने सीधे तौर पे कहा कि देखिए आगे क्या होता है। और कल जिस तरह से जो जनादेश आया देश में, उसमें बीजेपी को जो है 240 और एनडीए को 293 सीट मिले हैं। और उसके बाद से लगातार अब यह कयास होने लगे हैं कि बीजेपी जो है अपने दम पे सरकार नहीं बना सकती, उसके सहयोगियों की जरूरत है। और इस एनडीए में दो, यानी बीजेपी के बाद जो है दो सबसे बड़े जो है भूमिका में जो दल है वो टीडीपी जो चंद्रबाबू नायडू की पार्टी है जो 16 सीटें हैं, उसके बाद nitish kumar का नंबर आता है जो 12 सीट पे हैं। तो इन दोनों की भूमिका काफी ज्यादा हो जाती है। और इससे पहले देखा जाए तो nitish kumar एनडीए इंडिया गठबंधन के साथ जो इंडिया जब बना था तो उसके संयोजक के नाम की चर्चा हो रही थी, फिर उसके बाद उन्होंने पाला बदला और एनडीए के साथ चुनाव लड़े। उधर चंद्रबाबू नायडू का भी जो है यही हाल रहा है, लेकिन चुनाव से पहले जो है बीजेपी ने चुनाव लड़ा। अब तो ये बात आगे धीरे धीरे बढ़ रही है कि क्या जो इंडी गठबंधन है वो जिसकी आज बैठक है 6 बजे से बैठक है, उससे पहले एनडीए की जो है वो 4 से 4:30 बजे जो है वो तय समय है बैठक है। सभी नेताओं का जो है वो दिल्ली में जुटान हो रहा है। अब देखना होगा कि nitish kumar जो है माना जाता है, इनके जो पॉलिटिकल अभी तक जो गेम चेंजिंग का जो इनका नजरिया जो रहा है, तो उसमें nitish kumar काफी माहिर खिलाड़ी भी माने जाते हैं। लेकिन अभी किसी प्रकार के कयास नहीं लगाए जा सकते हैं। कयास जो है सरकार बनने के बाद लगाए जा सकते हैं, क्योंकि दोनों चंद्रबाबू नायडू और nitish kumar जो है अपने अपने राज्य के हित के लिए केंद्र से डिमांड करेंगे। अगर वहां उनका डिमांड फुलफिल नहीं होता है, उसके बाद जो है अलग से विकल्प की जो है वो लोग तलाशेंगे।
जी मणिभूषण, जैसा कि आपने बताया कि बीजेपी इस बार 240 सीटें जीती है, तो ऐसे में तमाम कयास लगाया जा रहा है कि nitish kumar पलट भी सकते हैं, तो क्या लगता है कि क्या ये मुमकिन है?
लेकिन फिलहाल देखिए, अभी उस तरह का परिदृश्य नहीं तैयार है, क्योंकि nitish kumar अपना डिमांड वहां रखेंगे। अगर डिमांड उनका फुलफिल नहीं होता है, क्योंकि nitish kumar ने कहा था कि जो हमें विशेष राज्य का दर्जा देगा हम उसी के साथ जाएंगे, तो अभी इंतजार करना होगा कि nitish kumar का क्या रुख होता है। हालांकि कोई आधिकारिक बयान जो है वो nitish kumar के तरफ से नहीं आया है। nitish kumar खूब अपने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। उधर चंद्रबाबू नायडू ने दिल्ली रवाना होने से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता दिया कि हम एनडीए के साथ हैं। तो अभी इंतजार करना होगा। ये जो आज जो तस्वीर दिखी है nitish kumar और तेजस्वी यादव की एक ही फ्लाइट से जो है, और कहा जाए कि एक ही कंपार्टमेंट से जो है ये दोनों सफर कर रहे हैं, कि क्या बातचीत हुई नहीं बातचीत हुई, जो तस्वीरें जो बयां कर रही है वो आरजेडी के आने वाले दिनों के लिए जो सुखद हो सकता है, और इंडिया के लिए जो कहा जाए कि जो एनडीए है उसके लिए भी सुखद है, क्योंकि जब तक बिहार में nitish kumar हैं तो एक nitish kumar अभी भी बिहार में एक फैक्टर बने हुए हैं। जिस तरह से बीजेपी nitish kumar को जो शुरू के दौर में जो है वो टारगेट कर रही थी, अब उसका एक सॉफ्ट विचार होगा, क्योंकि nitish kumar के पास जो है वो चाबी है। लेकिन अभी ऐसा कोई दृश्य जो है या कहा जाए कि इस तरह का पटकथा अभी नहीं लिखा जाएगा, क्योंकि जस्ट अभी जो है बहुमत मिला है, बहुमत एनडीए को मिला है, तो अभी जो है एनडीए सरकार बनाएगी। उसके बाद जो अगर बिहार के परिप्रेक्ष्य में अगर सरकार काम नहीं करती है, बहुत सारे एजेंडे हैं nitish kumar के। बिहार में जो केंद्रीय खर्च होता है और जो प्रोजेक्ट आता है उसमें बिहार सरकार को ज्यादा जो खर्च करना पड़ता है, केंद्र से कम अनुदान मिलता है। तो कई सारे बात है बिहार के डेवलपमेंट को लेकर।
जी मणिभूषण, तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि हमने देखा कि आज इंडी गठबंधन और एनडीए की बैठक है, जिस बैठक के लिए nitish kumar और पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव एक ही फ्लाइट से दिल्ली रवाना हुए हैं। कयासों का बाजार भी गर्म है और ऐसे में इस खबर पर और ऐसे में कयासों का बाजार गर्म है। आपको बता दें कि 18वीं लोकसभा चुनाव में एनडीए को बहुमत मिलने के बाद एनडीए को बहुमत मिली है। वहीं पर हम बीजेपी की बात करें तो बीजेपी में 240 सीट हासिल की है बीजेपी में। तो तमाम जो पार्टियां हैं, ऐसे में कयासों का बाजार गर्म है। आपको बता दें कि nitish kumar जेडीयू पार्टी से हैं, जहां पर उनके पास 12 सीटें हैं। तो ऐसे में ये भी कयास लगाया जा रहा है कि nitish kumar अगर अपनी बातें रखेंगे और इंडी गठबंधन उनके डिमांड्स को फुलफिल करती है तो राजनीति में बहुत कुछ उलटफेर भी हो सकता है। इन तमाम खबरों पर हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं संजीव सिन्हा जी। संजीव, आपको जी संजीव, आज एनडीए और इंडी गठबंधन की बैठक है, तो ऐसे में इसके ऊपर क्या कुछ है पूरी जानकारी?
देखिए, चुनाव परिणाम आने के बाद जिस तरह से जनता ने अपने मतों का अधिकार करते हुए जो सरकार चुनी है, उसमें दोनों दल हैं अपने अपने सरकार बनाने के लिए कमर कसने की बात हो रही है। अगर हम एनडीए गठबंधन की बात करें तो एनडीए गठबंधन 293 सीट लेके आई है और अगर हम इंडी गठबंधन की बात करें तो वो 233 सीट पे वो हैं। तो कहना होगा कि जिस तरह से पूर्व में अगर हम जो देखते आए हैं कि जिस तरह से अभी एक तस्वीर आई है कि एक ही प्लेन से जब पटना से तेजस्वी और nitish kumar दिल्ली के लिए रवाना हुए हैं और दोनों दल अगर हम बात करें इंडी गठबंधन और एनडीए की, तो उनकी आज तमाम दोनों दलों की बैठक होनी है दिल्ली में। तो जो सभी बड़े नेता हैं दिल्ली की ओर रुख कर रहे हैं और इसी प्लेन में तेजस्वी और nitish kumar साथ गए हैं और एक अभिवादन के तौर पे दोनों एक दूसरे को मुस्कुरा के देखे। लेकिन कल से जो एक बात चल रही है कि जिस तरह से मीसा भारती ने कहा कि अगर इस बार सरकार बनने की संभावना इंडी गठबंधन की है क्योंकि हमारे पास संख्या बल है, तो अगर हम कह सकते हैं कि इंडिया गठबंधन ये दावा इसलिए कर रहा है कि पूर्व में nitish kumar जिस तरह से पलटी मारते रहे हैं और जिस तरह से एनडीए गठबंधन को छोड़ के इंडी गठबंधन में आते रहे हैं, तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए समीकरण बनाने की ज़रूर बात हो रही है कि एक बार फिर से ये मौका देखने को मिलेगा कि एक बार फिर से nitish kumar पलटी मारेंगे और एनडीए गठबंधन छोड़ के इंडी गठबंधन का दामन थामेंगे। तो इन सारी समीकरणों के आधार पे इस तरह की बात हो रही है। लेकिन फिलहाल जो अभी ताज़ा जानकारी मिली है कि चंद्रबाबू नायडू की जो पार्टी है तेलुगु देशम पार्टी और nitish kumar की जो पार्टी है जदयू, ये अपने अपने समर्थन पत्र एनडीए गठबंधन के जो नेता हैं उन्हें सौंपेंगे और जो सरकार ने, जो जनता ने उन्हें जनता ने जो उन पर विश्वास जगाया है उन चीज़ों को लेके वो आगे की जो रणनीति तैयार करेंगे और सरकार गठन में एनडीए गठबंधन को सहायता करेंगे। तो देखना है कि आज शाम जो बैठक होने वाली, इन बैठकों के बाद क्या निकल के आता है, दोनों गठबंधन किस रणनीति के तहत आगे बढ़ते हैं और जो दावे हो रहे हैं उस दावे में कितना दम किसका दिखता है। जी
जी संजीव, कहीं ना कहीं बीजेपी को 240 सीट मिले तो ऐसे भी कयास लगाए जा रहे हैं कि अगर जो गठबंधन के बाकी लोग हैं वो पलट जाते हैं तो राजनीति में फेरबदल देखने को मिल सकता है, तो क्या लगता है इस पर?
देखिए, जो बीजेपी को 240 मिले, लेकिन अगर पूरी गठबंधन की बात करें तो 293 सीट एनडीए गठबंधन के पास है। तो इसमें से जो दो बड़े दल हैं, जदयू और तेलुगु देशम, इनकी संख्या 16 और 12 28 है। तो ये 28 अगर निकल जाते हैं तो 264 के आसपास में इनकी एक एनडीए गठबंधन की ताकत हो जाती है, उनकी सीट हो जाती है। लेकिन अगर हम इधर 28 जोड़ भी देते हैं तो भी ये 272 के मैजिक फिगर पे नहीं दिखाई दे रहे। तो कहना होगा कि ये देखने वाली बात होगी कि राजनीति में किंतु परंतु नहीं चलता है, लेकिन बहुत तरह की जो समीकरण है उन समीकरणों को पे देखना होता है और उन तमाम समीकरण पे नज़र बनाए रखना पड़ता है कि आखिर कौन पार्टी किस दिशा में काम कर रहा है और वो जनता से जो भरोसा लेके जिस गठबंधन के तहत चुनाव लड़ा है, तो आने वाले दिनों में जनता क्या उनकी इस जो अगर वो कहीं दूसरे पार्टी में या दूसरे दल में या गठबंधन में वो जुड़ते हैं तो क्या जनता उनकी मांगों को, चाहे उनकी जो बात है उनकी कैसे आगे के लिए वो रणनीति रहेगी। तो इन तमाम समीकरण और तमाम चीज़ों को देखना पड़ता है, उसके बाद ही आगे की कोई भी रणनीति तय होती है। लेकिन देखना दिलचस्प होगा कि ये जो दोनों की बल्ले बल्ले वाली जो स्थिति है, कौन सियासी घमासान में आगे बढ़ता है, ये देखना दिलचस्प जरूर होगा। जी।
जी संजीव, तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।